दोस्तों आज के इस वीडियो में हम कवर करेंगे fire friend and foe, यानी कि जो आग होता है दोस्तों वो हमारा दोस्त भी होता है और वो हमारा दुश्मन भी होता है। कैसे, वो सभी हम जानेंगे इस चैप्टर में। तो दोस्तों इसे हम स्टार्ट करेंगे, उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं आपके सीबीएसई बोर्ड के इंग्लिश के क्लास सेवन के सिलेबस को कंप्लीट कर रहा हूं और अब तक मैंने बहुत सारे चैप्टर के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बना दिए हैं। तो दोस्तों यदि आपने उन सभी चैप्टर के वीडियोस को नहीं देखा तो ऊपर एक आई बटन होगा, आप उसमें क्लिक करें, आपको सभी चैप्टर के वीडियोस मिल जाएंगे। और हाँ दोस्तों, साथ में आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर दें, क्योंकि आगे जब भी मैं आपके सिलेबस से रिलेटेड वीडियोस बनाऊंगा वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए अब इस चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। तो इस चैप्टर में सबसे पहला पॉइंट दोस्तों हमें बताया जाता है अर्ली मैन के बारे में, यानी कि पहले के जो लोग थे उन्होंने फायर को कैसे डिस्कवर किया होगा। हमें यहाँ पर बताया जाता है कि जब पहले के लोगों ने फायर को डिस्कवर किया था, यानी कि फायर को उत्पन्न किया था, उस वक्त दोस्तों उन्हें फायर से बहुत ज़्यादा डर लग रहा था। पहले के लोग जब उन्होंने फायर को देखा था तब वो बहुत सारी चीज़ें सोच रहे थे कि ये कैसे पैदा हुआ होगा। लेकिन दोस्तों आज की दुनिया में ये बहुत ही ईजी है कि सभी को पता है जो फायर है वो रिजल्ट है, यानी कि फायर केमिकल रिएक्शन के द्वारा होता है। यहाँ आपके बुक में बताया गया है कि फायर क्या होता है, तो मैं इसे हिंदी में नहीं बल्कि इंग्लिश में बताऊंगा ताकि आप इजीली एग्जाम में लिख सको। तो when oxygen present in air combines with carbon and hydrogen present in a fuel, energy is released in form of heat and light and this is what fire is. अब यहाँ पर मैं आपको तीन चीज़ें बताने जा रहा हूँ, आपको ये अच्छे से याद रखना है। तो दोस्तों आप सभी को शायद नहीं पता होगा कि फायर किन तीन चीज़ों से उत्पन्न होता है, यानी कि बनता है। तो तीन चीज़ें होना ज़रूरी है फायर के होने के लिए। तो दोस्तों उसमें से पहली चीज़ है फ्यूल, दूसरी है हीट, तीसरा है ऑक्सीजन। तो फिर से आप इसे अच्छे से रट लो, पहला है फ्यूल, दूसरा है हीट, तीसरा है ऑक्सीजन। अच्छा, यहाँ पर बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो फ्यूल का मतलब पेट्रोल समझते होंगे, तो मैं आपको बता दूं कि फ्यूल का मतलब सिर्फ पेट्रोल नहीं होता। फ्यूल में आता है आपका वुड, कोल और गैस। जी हाँ, वुड, कोल यानी कि कोयला और गैस, ये सभी को कहते हैं फ्यूल। और ऑक्सीजन तो आप सभी को पता है ये एयर में प्रेजेंट है। और जो हीट है ना वो भी बहुत ही एसेंशियल है अगर आपको फायर चाहिए, यानी कि आग के लिए हीट भी बहुत ही एसेंशियल है। यहाँ पर हमें बताया गया है कि अगर आप किसी पेपर में भी आग लगाना चाहोगे ना तो उसमें आग नहीं लगेगा जब तक आप उसमें हीट नहीं दोगे। अब यहाँ पर दोस्तों लास्ट में हमें बताया जाता है इस पॉइंट के every fuel burns at a particular temperature which is also called flash point और किंडलिंग टेम्परेचर। जी हाँ, अगर आप किसी भी चीज़ को जलाना चाहो तो उसके लिए एक टेम्परेचर का होना ज़रूरी है, यानी कि हर चीज़ को जलाने का दोस्तों एक ना एक टेम्परेचर होता है। जब तक आप उस टेम्परेचर के पॉइंट को रीच नहीं करोगे तब तक वो चीज़ नहीं जलेगा।
सेकेंड पॉइंट में हमें बताया जाता है कि जो फायर है वो हमारा दोस्त भी है और हमारा दुश्मन भी है। जी हाँ, फायर से आपको फ़ायदा भी होता है और उससे नुकसान भी होता है। अगर आप उसे कंट्रोल में यूज़ करोगे, यानी कि जितना आपको ज़रूरत है उतना ही आप उसे यूज़ करोगे तो वो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। जैसे कि दोस्तों कुकिंग करना, जी हाँ, खाना बनाना हो गया या कैंडल्स को जलाना हो गया, तो इन सभी चीज़ों में फायर हमें बहुत ही यूज़ करता है, यानी कि बहुत ही यूज़फुल है। लेकिन अगर आपने फायर को कंट्रोल नहीं किया, यानी कि अगर वो अनकंट्रोलेबल हो गया, तो इससे बहुत सारा नुकसान हो सकता है। इससे आपका घर जल सकता है, इससे बहुत बार दोस्तों जंगल भी जला है, आप सभी को पता होगा। और यदि आप फायर को बुझने मीन्स अगर आप फायर को बंद करना चाहते हो, यानी कि फायर को बुझाना चाहते हो, तो उसके लिए आपको उसमें से या तो एयर या तो फ्यूल या तो हीट को हटाना होगा। एयर मतलब वही ऑक्सीजन, दूसरा हो गया आपका फ्यूल, तीसरा हो गया हीट। तो इन तीनों में से किसी एक चीज़ को आपको वहाँ से हटाना होगा, तभी जो वो फायर है वो बुझेगा। वो कैसे, वो आपको अभी आगे पता चलेगा। अच्छा, बहुत सारे लोगों को ये सवाल आता होगा कि ऑक्सीजन को हटाकर हम कैसे आग को बुझा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो कि कहीं पर आग लग गया, जी हाँ, आपके बिस्तर ही में आग लगाया, आग लग गया, तो आप उसे बुझाने के लिए क्या करोगे? तो उसके ऊपर आप अलग से एक और कपड़ा डालते हो। जी हाँ, अगर किसी इंसान को आग लग जाता है ना, तो उसके ऊपर कोई पानी नहीं फेंकता, वो क्या करता है, वो उसे जाकर ब्लैंकेट से लपेट देता है। तो यहाँ क्या हुआ दोस्तों, यहाँ पर हमने ऑक्सीजन को बंद कर दिया। जी हाँ, इसीलिए वो फायर बंद हुआ। ये तो बात हो गई कि आप कैसे ऑक्सीजन को ब्लॉक करके फायर को बंद कर सकते हो। अब हम बात करते हैं कि आप कैसे टेम्परेचर को ख़त्म करके फायर बंद कर सकते हो। इसका बहुत ही ईजी एग्जांपल है। मान लीजिए कि पेपर में आग लगा तो आप उसके ऊपर पानी का ड्रॉप्स फेंकेंगे तो वो बंद हो जाएगा। तो ये क्यों हुआ? क्योंकि हमने टेम्परेचर को कम कर दिया उसमें पानी डालकर। यहाँ पर हमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बताया गया है, तो इसे आप नोट ना करें, इसे आप अपने दिमाग में डाल लें क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है। यहाँ पर हमें बताया गया है कि जब भी इलेक्ट्रिकल वायर्स में या कहीं भी इलेक्ट्रॉनिक की चीज़ों में आग लग जाए तो दोस्तों उसमें पानी नहीं डालना चाहिए। जी हाँ, अगर आप पानी डालोगे तो करंट और फैलेगा। तो यहाँ पर सवाल ये आता है कि उसे कैसे बंद किया जाए। तो यहाँ पर आपके बुक में नहीं बताया गया, लेकिन मैं आपको बता दूं कि उसके ऊपर आप बालू वगैरह डालकर उसे बंद कर सकते हो। इस चैप्टर का लास्ट पॉइंट है फायर फाइटर्स। तो फायर फाइटर्स किसे कहते हैं, नाम से आपको पता चल गया होगा। तो जो आग को बुझाते हैं उसे ही कहते हैं फायर फाइटर्स, यानी कि जो आग को कंट्रोल करते हैं। तो पहले के ज़माने में क्या होता था दोस्तों, कहीं पर भी आग लग जाता था ना, तो फायर फाइटर्स आते थे और वो एक चेन बनाते थे, यानी कि वो सभी लोग हाथ पकड़ कर खड़े होते थे लाइन बाय लाइन, और वो कुएँ से पानी निकालते थे और जल्दी जल्दी वन बाय वन वो पानी को बढ़ाते थे और आग को बुझाते थे। पहला ऐसा ऐसे होता था, लेकिन अभी दोस्तों थोड़ा प्रोफेशनल हो गया है। अभी के टाइम में आप सभी को पता है कि फायर ब्रिगेड आ गया है। वहाँ पर जितने भी लोग आते हैं वो सभी प्रोफेशनल और वेल ट्रेंड होते हैं, उन्हें सभी चीज़ें पता है, उन्हें पूरा नॉलेज है फर्स्ट एड का, और उन्हें ये भी पता है कि अगर कोई बंदा या कोई भी बंदी आग यानी कि उसे आग लग जाए तो उसे कैसे आग को बुझाना है वो सभी इन्हें पता है। और इस चैप्टर के लास्ट में हमें बताया जाता है कि फायर को पूजा जाता था। जी हाँ, फायर की पूजा भी होती थी। पहले के वक्त में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो फायर को गॉड मानते थे अराउंड the globe, यानी कि पूरे दुनिया में उनके कल्चर में फायर को गॉड माना जाता था। और यहाँ पर यह भी हमें बताया गया है कि अगर हम फायर का यूटिलाइज़ अच्छे से करें तो वो बहुत ही अच्छा है हमारे लिए। हमें हमेशा फायर का अच्छे से यूज़ करना चाहिए। यदि हम उसे कंट्रोल नहीं करते हैं तो उस वो हमारे लिए बहुत ही हानिकारक हो सकता है। और दोस्तों लास्ट में आप ये भी कह सकते हो, हम खुद से ही कह सकते हैं कि हमें घर में ध्यान रखना चाहिए कि हम हमेशा आग का सही से यूज़ करें, जितना ज़रूरत हो हम उतना ही यूज़ करें। और गैस को हमें कभी भी ओपन नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि आप सभी को पता है उससे आग वगैरह बहुत लगता है। तो दोस्तों यहीं पर चैप्टर एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि मैंने आपको ये चैप्टर अच्छे से एक्सप्लेन किया। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो के साथ, तब तक आप इस चैनल को Subscribe कर दो, नहीं किया तो यार ज़र, ज़रूरी से ज़रूरी से प्लीज़ कर दो यार। हर वीडियो में बहुत ही मेहनत लगता है, फंबल भी होता है आपको पता है, लेकिन मैं एक ही बार में बोलता हूँ, मुझे अच्छा ही नहीं लगता कि बार बार मैं बोलूँ। फंबल होता है तो कोई बात नहीं, आप सह लोगे, मुझे पता है। तो मिलते हैं आपसे बहुत ही जल्द अगले वीडियो के साथ। और हाँ, मेरा एक और चैनल है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो यार उसे भी Subscribe कर दो।